दोस्तों देख सकते हैं हमारे पास में आज एक सबमर्सिबल आया हुआ है। इसको आज हमें चेक करना है कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है और प्रॉब्लम का पता लगा करके इसको हमें ठीक भी करना है। दोस्तों ठीक करने से पहले हम चलिए जान लेते हैं कि आखिर इसके अंदर ख़राब क्या है जो हमें इसको ठीक करना पड़ेगा। तो दोस्तों इसको चेक करने के लिए आपके पास में एक 36 MFD का कैपेसिटर होना चाहिए और एक प्लास होना चाहिए तारों वगैरह को छिलने के लिए। और दोस्तों आपके पास में इस प्रकार से सीरीज लैंप हो या इस प्रकार से सीरीज बोर्ड हो, इनसे आप इसको चेक कर सकते हैं पूरी तरह से। और अगर आपके पास में ये सब नहीं है, मान लीजिए सीरीज लैंप नहीं है आपके पास में, तो आप इस तरह के मल्टीमीटर से भी इसकी वाइंडिंग की कंटिन्यूटी के द्वारा इसको चेक कर सकते हैं। और साथ ही अगर आपको पता है कि इसके अंदर कितना रेजिस्टेंस आता है, कितना होना चाहिए, अगर आपको पता है तो आप मल्टीमीटर से भी इसको चेक कर सकते हैं। लेकिन चलाने के लिए आपके पास में कैपेसिटर तो होना ही चाहिए। तो दोस्तों चलिए इसको हम आज रिपेयर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे पहले हम इसको चेक करने की कोशिश करेंगे, मतलब चेक करके पता लगाएंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो दोस्तों इस तरह से हम इस तारों को पहले ऊपर कर लेते हैं ताकि आपको नज़र आए वहाँ से, ठीक है। इस प्रकार से देख सकते हैं तीनों तारें हैं बाहर निकली हुई हैं। अब इसको हम पहले सीरीज में लगा करके सीरीज बोर्ड से 200 वाट का बल्ब जहां हमारा लगा हुआ, क्योंकि 1 HP की मोटर है दोस्तों, इसको अगर आप 100 वाट के बल्ब से अगर आप चेक करने की कोशिश करेंगे तो पता नहीं चलेगा इसके फॉल्ट का, ठीक है, क्योंकि मोटी तार होती है वाइंडिंग की ना, तो वो ज़्यादा तेज़ ग्लो करते रहता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अंदर जो तारें हैं, ये ब्लू वाली तो आपकी कॉमन की है और रेड वाली आपकी रनिंग की तार है, और ये येलो वाली जो तार है दोस्तों ये आपकी हो जाती है स्टार्टिंग की। तो दोस्तों इसको हम कॉमन वाले पे लगा करके इस प्रकार से हम इसके ऊपर लगा के देखते हैं, बल्ब हमारा इस प्रकार से ग्लो कर रहा है। और अगर मैं डायरेक्ट बल्ब को लगाऊं देख सकते हैं इतना तेज़ कर रहा है, और इसके रनिंग के ऊपर लगाता हूँ तो इतना तेज़ ग्लो कर रहा है, और येलो वाले के ऊपर लगाता हूँ तो इतना तेज़ करता है। अब दोस्तों यहाँ पर थोड़ा बहुत फ़र्क तो है, यानी थोड़ा सा फ़र्क देखिए, यहाँ पर ज़्यादा तेज़ जल रहा है बल्ब हमारा, यहाँ पर थोड़ा कम जल रहा है और यहाँ पे और भी ज़्यादा कम जल रहा है। अब ऐसे में दोस्तों इसकी वाइंडिंग सही है कि नहीं, इसका भी पता लगाने के लिए कई बार होता है कि दोस्तों हमारा जो रेड वाला तार है इसके ऊपर कम जलता है और ये पीले वाले के ऊपर में ज़्यादा तेज़ हमारा बल्ब जलता है। ऐसे लगता है कि मानो पीला तार स्टार्टिंग का नहीं बल्कि रनिंग का है। लेकिन दोस्तों इसका पता आप ऐसे लगा सकते हैं कि आप पीले तार के ऊपर में और रेड तार के ऊपर में अपने सीरीज के बल्ब के तार को लगाइए, और ऐसे आपका बल्ब जो है दोस्तों जैसे इनके ऊपर जलता है इतना तेज़ और इतना तेज़ जल रहा है, तो इनके ऊपर इन दोनों से ही कम जलेगा। देख सकते हैं इस तरह से तो इन दोनों से कम जलेगा, तो इसका मतलब दोस्तों आपकी वाइंडिंग के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है, वाइंडिंग इसकी ठीक है। लेकिन दोस्तों इसके अंदर करंट भी नहीं आना चाहिए। अगर इस मोटर की वाइंडिंग ठीक है और उसके बावजूद इसके अंदर करंट आ रहा है तो भी दोस्तों आपकी मोटर चलेगी नहीं, उसकी स्पीड नहीं बनेगी, उसके अंदर प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। दोस्तों इसको हम चेक करने के लिए सीरीज़ के एक तार को अपने कॉमन के ऊपर लगा लेते हैं और दूसरे तार को दोस्तों इस तरह से बॉडी के ऊपर लगा करके देखते हैं। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर इसके अंदर करंट बता रहा है, यानी कि बॉडी शॉर्ट बता रहा है ये मोटर, ठीक है। इसका मतलब दोस्तों इसके अंदर करंट आ रहा है, इसके बॉडी शॉर्ट है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे में आप अगर इसको चलाएंगे तो क्या होता है कि आपकी मोटर तो चलेगी पर ये पूरी स्पीड में जैसे चलनी चाहिए उस तरह से ये नहीं चलेगी। चलिए मैं आपको कैपेसिटर से इसको चला के दिखाता हूँ। ये मोटर अभी चालू है, ये चल रही है, लेकिन दोस्तों इसके अंदर जैसे स्पीड बननी चाहिए, जैसे पानी का प्रेशर होना चाहिए, वैसे ये नहीं है। तो इसको मैं आपको इस प्रकार से चला करके दिखाता हूँ। इसको हम यहाँ फंसा देते हैं कैपेसिटर की वायर को।
और यहाँ पे दोस्तों हम इसको ऐसे लगा देते हैं। अब तार इसके ऊपर लगाएंगे और ज़्यादा देर नहीं चलाएंगे। वैसे कस्टमर कह रहा था कि इसके अंदर से धुआं निकल गया है, इसको हम यहाँ पे डायरेक्ट लगा लेते हैं और हमारी एक मेन बन जाती है हमारी कॉमन की, और उसके बाद में दूसरा हमारा ये रेड वाला तार, तो इसके ऊपर हम लगा लेते हैं ऐसे। देख सकते हैं दोस्तों ये चल रही है, लेकिन 2800 RPM की ये मोटर है दोस्तों, पूरी तरह से ये नहीं चल रही है, यानी कि जैसे स्पीड इसकी होनी चाहिए उतनी स्पीड इसकी नहीं है, स्पीड कम है, इस वजह से ये पानी का प्रेशर नहीं बना रही है। दोस्तों चलिए इस मोटर को खोल लेते हैं, लेकिन उससे पहले हमने आपको बताया था कि हम इसको मल्टीमीटर से भी आपको चेक करके दिखाएंगे कि इससे कैसे आप पता लगा सकते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए आ जाइए नज़दीक, हम आपको मल्टीमीटर से रेजिस्टेंस चेक करके आपको बताते हैं। दोस्तों इसको हम यहाँ पे ऐसे मल्टीमीटर को अपने लगा लेंगे और आप इसके ऊपर ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे दोस्तों हम इसके कंटिन्यूटी वाले पॉइंट पे कर लेते हैं, जहाँ पे बीप की आवाज़ आती है। देख सकते हैं बीप की आवाज़ सुनाई दे रही है आपको। अब दोस्तों कॉमन के ऊपर हम इस तरह से वायर को लगाते हैं और यहाँ पे लगाते हैं येलो वाले के ऊपर। तो आप देखिए यहाँ पे आपका 15 8 यानी कि 16 रेजिस्टेंस आ रहा है, और रेड वाले पे लगाते हैं तो यहाँ पे आपका 10 रेजिस्टेंस आता है, जो कि दोस्तों बिल्कुल सही है। अब दोस्तों जैसे इनके ऊपर लगाने में तो थोड़ा थोड़ा मतलब आ रहा था, लेकिन इनके ऊपर जब लगाएंगे रेड वाले के ऊपर और येलो वाले के ऊपर, तो यहाँ पे दोस्तों आपका डबल आएगा, यानी कि रनिंग स्टार्टिंग दोनों का रेजिस्टेंस बताने लग जाएगा, जो कि दोस्तों आपका 25 हो जाता है दोनों को मिला करके। दोस्तों इस तरह से अपने मल्टीमीटर से भी इस मोटर के फॉल्ट का पता लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर इससे आप करंट का पता लगाएंगे, मतलब करंट इसके अंदर आ रहा है कि नहीं, तो कई बार आपको बता भी सकता है, कई बार ये नहीं बताएगा। देख सकते हैं अभी ये करंट इसके अंदर नहीं बता रहा है, जब अगर हम मल्टीमीटर से चेक करते हैं तो कोई भी करंट इसके अंदर नहीं बता रहा है। दोस्तों करंट चेक करने के लिए आपको सीरीज लैंप का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो दोस्तों चलिए अब इस मोटर को हम रिपेयर करने की कोशिश करते हैं और खोलते हैं कि देखते हैं क्या इसकी वाइंडिंग के अंदर क्या हुआ है। वैसे दोस्तों इसके अंदर पानी गया हुआ है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो ज्वाइंट किया गया है बहुत बुरी तरह से किया गया है, जो कि यहाँ से दोस्तों पानी जा सकता है। जब भी इसका ज्वाइंट किया जाता है तो ऐसे किया जाता है कि मतलब पूरा ये सीधा होना चाहिए, और जो कच्ची टेप होती है यानी कि जो वाटर टेप होती है पानी वाली है, तो वो आपको अच्छे से इसके अंदर मतलब लपेट दिया जाता है ताकि इसके अंदर पानी ना जा पाए। लेकिन यहाँ पर ऐसी गलती किया गया है कि ये पानी जाने की भर के रास्ता ये छोड़ दिया गया है। ये काम करने वाले की गलती, इसी वजह से ये मोटर ख़राब हुई है अगर इसके अंदर पानी गया है तो। दोस्तों चलिए अब इस मोटर को पूरी तरह से खोलते हैं और इसको देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है इसमें। जहाँ तक हमें पता है कि इसके अंदर वाइंडिंग ही करनी पड़ेगी। तो दोस्तों इसको हम खोलेंगे अब, और खोलते कैसे हैं, ओपन कैसे करते हैं, क्या क्या ध्यान रखना पड़ता है हमें, ये भी हम आपको बताएंगे। दोस्तों इस तरह से हमें पता चल जाता है कि हमारी सबमर्सिबल के अंदर क्या प्रॉब्लम है, इसकी वाइंडिंग के अंदर प्रॉब्लम है, इसकी स्पीड नहीं बन रही है और इसके अंदर से धुआं थोड़ी देर में निकलने लग जाता है, क्योंकि इस मोटर के अंदर इस टेप वाली जगह से पानी गया हुआ है। दोस्तों इसकी हमें करनी पड़ेगी वाइंडिंग, इसको खोलना पड़ेगा। चलिए दोस्तों इसको ओपन करते हैं और ओपन करने का क्या तरीका है ये भी अब सीखते हैं, आ जाइए। तो दोस्तों इसको खोलने के लिए, इसको ओपन करने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले तो हम इन तारों को यहाँ से निकाल लेंगे बाहर, ठीक है। ये जॉइंट यहाँ से दोस्तों हमें कट करना ही पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत गलत तरीके से ये जॉइंट हो रखा है, इस तरह से ये नहीं चलती है, ठीक है। इसको हम कर देंगे साइड में।
और उसके बाद में दोस्तों इसकी जो ये जाली है ये खोलना होता है। यहाँ से पेचकस से हम इसको खोल लेंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों जाली को हम खोल लेते हैं। और जाली खोलने के बाद में आप देखेंगे इसके अंदर ये जो पंप लगा हुआ है, यहाँ पे आप सापट नज़र आ रही है। तो दोस्तों ये सापट आपकी इस प्रकार से ऐसे थोड़ी सी चलनी चाहिए, यानी कि ऐसे फ्री होनी चाहिए, ठीक है। और ऊपर से इस तरह से इतना इसके अंदर गैप होना चाहिए, जो कि दोस्तों इसके अंदर है। इसके पंप में कोई दिक्कत नहीं है, इसकी मोटर ही दोस्तों जैसे चलनी चाहिए उस तरह से नहीं चल रही, इसलिए इसके अंदर ऐसी प्रॉब्लम आई है दोस्तों। अब इसके बाद में हमें क्या करना होगा, इसके ऊपर में ये जो पंप लगा हुआ है इस पंप को हमें खोल करके बाहर निकाल लेना होगा। उसके बाद हम इस मोटर को खोलेंगे तभी ये खुल पाएगा। तो दोस्तों चलिए यहाँ से ये जो नट है इसको हम खोल लेते हैं ताकि हमारा ये पंप निकल करके बाहर आ जाए। और दोस्तों इसको निकालने के लिए आप इस तरह से अगर जोर लगाएंगे तो मतलब ये हो सकता है ना निकले, इसके लिए आपको इसके ऊपर थोड़ा सा चोट मारना पड़ेगा। यहाँ पे नहीं, यहाँ पे नहीं, बल्कि दोस्तों यहाँ पे आपको मारना पड़ेगा हल्का सा। इस प्रकार से बड़ी हथौड़ी ले लीजिए और हल्का हल्का इसके साइड में ऐसे ऐसे करके ऐसे चोट मार लीजिए। थोड़ा सा आप चोट मार लेंगे तो आराम से ये हिल जाएगा और उसके बाद में आराम से ये निकल जाएगा। इस प्रकार से दोस्तों देख सकते हैं हमारा ये पंप निकल गया बाहर। इसके अंदर ये रबड़ वगैरह लगी हुई है, इसको आपको ऐसे लगे रहने देना है क्योंकि बाद में हमें इसको वापस से लगाना भी पड़ेगा। तो दोस्तों इसको रख देते हैं हम यहाँ पे साइड में। और उसके बाद अब इसको हमें खोलना है। इसके ऊपर से ये जो रबड़ लगी हुई है इसको भी हमें निकाल लेंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो ये नट लगा हुआ है इसको भी हमें निकालना होगा। और इधर में भी ये जो पत्ती लगी है हमारी लंबी सी, इसको भी हमें यहाँ से ऐसे निकालना होगा। दोस्तों इसके ऊपर में भी ये ऐसे रबड़ लगा हुआ है, ये सब हमें रबड़ हम दोस्तों बाद में लगाना है, इसलिए आपको इसको संभाल के रखिएगा, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों इसको हम क्या करते हैं, यहाँ से इस नट को खोल लेंगे। ये चाबी से नहीं खुलेगा, इसको हमें टी से खोलना पड़ेगा, लंबी सी जो गोटी होती है उससे। लेकिन उससे पहले दोस्तों यहाँ पे खोलने से पहले आपको इस पीछे का जो ये नट है दोस्तों यहाँ से इसको आपको खोलना पड़ेगा, क्योंकि इससे इस पत्ती को टाइट किया जाता है। अगर इसको लूज कर देंगे तो ये हमारी पत्ती अपने आप ऊपर आ जाएगी, मोटर हमारी लूज हो जाएगी, ठीक है। दोस्तों इसको हमें खोलने के लिए एलके का इस्तेमाल करना होगा। अब कौन सी एलके लगेगी इसमें, देख सकते हैं ये वाली, इससे ये खुलेगा। इसीलिए हमारे पास में एलके की आवश्यकता होती है हमें कि मतलब इसको हम इससे खोलना होता है। लेकिन दोस्तों इसको खोलने से पहले आपको इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा चोट मार लेना चाहिए इस तरह से, ताकि ये अगर कहीं से जंग से चिपका हुआ है तो उसकी जो चिपक है वो हट जाए। तो दोस्तों उसके बाद में आपको इस प्रकार से हम इसको खोल लेते हैं। देखिए ये लूज हो गया है पूरा, ठीक है। अब इसके बाद में हम इसके ऊपर आ जाएंगे। ये जो नट है दोस्तों इसको खोल करके फिर यहाँ से इस पत्ती को हम निकाल लेंगे, ये नट ही हमारा पूरा बाहर निकल जाएगा। तो नट खोलने के लिए आपको इस प्रकार से एक नट लगाना होगा ऊपर से, उसके बाद दूसरा नट लगाना होगा यहाँ पे।
ठीक है। और नट लगाने के बाद में इनको अच्छे से टाइट कर देना होगा। यहाँ से ऐसे पकड़ के आपको इस तरह से टाइट कर देना है और उसके बाद इस प्रकार से आपका ये नट नीचे वाला खुल जाएगा। देख सकते हैं ये नीचे वाला नट खुल गया और आपकी जो पत्ती है ये बाहर आ जाएगी अपने में। देखिए ये खुल गया हमारा। और ऐसे ही हम इसको भी खोल लेंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों ये खुल जाता है। तो इसको खोलने के बाद में हम इस पत्ती को निकाल लेते हैं बाहर। इस प्रकार से बाहर निकल जाती है। देखिए ये हमारा नीचे वाला हिस्सा भी बाहर निकल गया और हमारे ये पत्ते भी बाहर निकल गए इस प्रकार से, ठीक है। और दोस्तों इसके अंदर होता है ऑयल, ठीक है। तो इसके अंदर के जो ऑयल है दोस्तों, वो ऑयल को आपको निकालना पड़ेगा बाहर। तो बाहर निकालने के लिए दोस्तों ऑयल को आपको यहाँ से देख सकते हैं एक नट लगा हुआ था इस जगह पे, ठीक है। आप चाहें तो यहाँ से इसको खोल करके इसका ऑयल बाहर निकाल लीजिए, क्योंकि दोस्तों ऑयल अगर नहीं निकालेंगे तो क्या होगा कि आपका सारा ऑयल नीचे गिर जाएगा, वो किसी इस्तेमाल में नहीं हो पाएगा। इसलिए दोस्तों इसका ऑयल आपको ज़रूर निकाल लेना चाहिए। अब ऑयल निकालने के लिए यहाँ पे दोस्तों हमें थोड़ा सा ये एमसील लगी हुई होती है, तो उस एमसील को हमें हटाना पड़ेगा। तो इस एमसील को हटाने के लिए दोस्तों हम इस तरह से पेचकस ले करके इसके ऊपर मार करके निकाल लेंगे। जैसे हमने इधर वाले खोला है देखिए, ठीक है, वैसे ही हम इधर वाले को भी ऐसे ही खोल लेंगे। तो ये ऑयल फील्ड की मोटर है दोस्तों, तो इसके अंदर ऑयल निकलता है, ठीक है। वाटर फील्ड की मोटर होती है तो उसके अंदर से वाटर निकलता है, और ये ऑयल फील्ड की मोटर है, इसके अंदर देख सकते हैं ये रबड़ वगैरह है, इसको भी हमें इसको इस पर ऐसे लगा लेना होगा, तभी ये दोबारा से लग पाएगा। तो दोस्तों इस ऑयल को हमें निकालना होगा, तो ऑयल इस डब्बे के अंदर निकाल लेंगे। दोस्तों इस प्रकार से सारा तेल सबमर्सिबल के अंदर से निकल जाता है, देख सकते हैं। अब इसके अंदर पानी है तो अभी ऊपर से नहीं नज़र आ रहा है, पर इस पानी का पता तब चलेगा जब इसको उबाला जाएगा, तभी निकलता है। नीचे में इसका पानी होता है। तो चलिए देखते हैं मोटर के अंदर आखिर करंट क्यों आ रहा है, और भी कोई कारण हो सकता है, पर अभी तो मोटर ख़राब है। अब दोस्तों इतना खुलने के बाद में अब इसके अंदर कोई ऐसा नट नहीं लगा हुआ है जिसकी वजह से कि दोस्तों हमें इसको यहाँ से खोल देंगे तो बाहर निकल आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। अब इसको आपको ठोक करके निकालना होगा, ठीक है।
तो सबसे पहले दोस्तों इसको निकालने का जो तरीका होता है वो यही होता है कि सबसे पहले ये जो हिस्सा है आगे वाला, ये इसको बाहर निकाला जाता है। अब इसको निकालने के लिए यहाँ पे दोस्तों एक पुलर आता है, पुलर से इस तरह से पकड़ के खींचा जाता है और इसको दबा करके तो ये आराम से बाहर निकल जाता है। लेकिन दोस्तों हमारे पास में इस तरह का पुलर नहीं है जो कि हम इसको ऐसे निकालेंगे। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको हल्का हल्का पहले चोट मारेंगे, चोट मारने से ही हमारा ये बाहर आ जाएगा। कैसे? तो अगर आपके पास में भी इस प्रकार का नहीं हो कोई जुगाड़ औजार, तो आप इसको ऐसे करके मार करके बाहर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हल्का हल्का ऐसे करके, क्योंकि अंदर ये पूरा फिट होता है, चिपका करके रखा जाता है ये। देखिए यहाँ से निकालेंगे तो पीछे से भी ये निकलता चला जाएगा अपने आप ही, ठीक है। और अगर ज़्यादा हो तो आप इसको इस प्रकार से दोस्तों ऐसे उल्टा करके ऐसे ठोक भी सकते हैं, तो भी ये बाहर निकल जाएगा। लेकिन क्या होता है कि तार वगैरह कटने का थोड़ा हमारे डर रहता है, ठीक है। बाकी देखते हैं करके, अगर ऐसे हल्का हल्का चोट मार लेते हैं इसके ऊपर, देखिए ऐसे निकालने से भी ये निकल जाता है। देख सकते हैं दोस्तों इसकी बैरिंग वगैरह ठीक है, इसका सील कटा हुआ नहीं है, पर यहाँ पे पानी है। देखिए देख सकते हैं जो पानी बूंदें आपको दिखाई दे रही हैं, पानी की बूंदें हैं, ठीक है। देखिए ये पानी की बूंदें हैं। इस प्रकार से दोस्तों हमारा ये निकल के बाहर आ जाता है, देख सकते हैं। और ये वाइंडिंग है, इसकी वाइंडिंग के अंदर करंट है। करंट और कहाँ से हो सकता है चांस इसमें, वो भी हम चेक करेंगे अभी। और यहाँ से दोस्तों ये थिम्बल लगा हुआ है, देख सकते हैं, ये रबड़ के साथ में यहाँ पे ये थिम्बल के साथ ही लगाया जाता है, ठीक है, ऊपर में करंट देने के लिए। तो इसको हम ऐसे ही निकाल लेते हैं। कौन सा तार कहाँ लगाया जाता है ये लिखा हुआ होता है, ठीक है, RY। तो यहाँ पे दोस्तों इसकी सील वगैरह है, और ये सील सही है, सील में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी ये मोटर ख़राब हुई है, किस कारण से ये ख़राब हुई है ये देखने वाली बात होगी। अगर वाइंडिंग वगैरह वैसे देखेंगे तो कहीं से जली हुई नज़र नहीं आ रही है, केवल इसके अंदर पानी गया हुआ है। अब कोई कहे इसको हम सुखा करके इसको चला देंगे तो सुखा करके भाई नहीं चलने वाली है, ठीक है। इसकी वाइंडिंग ही करनी पड़ेगी तभी ये कामयाब हो पाएगी। यहाँ पे आप देखेंगे इधर, यहाँ पे आप देखेंगे इधर में भी कोई ऐसी दिक्कत नहीं दिख रही है। तो इसको अगर मैं चेक करूँ दोबारा से सीरीज में तो क्या होता है, देखिए। तो कंटिन्यूटी ये बता रहा है। देखिए ये मोटर अभी करंट नहीं बता रही है, ये मोटर करंट नहीं बता रही है। तो क्या कारण हो सकता है, करंट इसमें क्यों आ रहा था? चलिए इस लीड को चेक कर लेते हैं, कहीं ये लीड तो ख़राब नहीं है इसके, जिसकी वजह से इसमें करंट आ रहा था। देखिए ये लीड शॉर्ट है, देख सकते हैं ये लीड शॉर्ट है दोस्तों यहाँ से, ठीक है। वाइंडिंग इसकी सही है, इसकी ये जो लीड है यहाँ पे ये लीड शॉर्ट है, इस वजह से इसके अंदर ऐसी दिक्कत हो रही थी, ऐसी करंट आ रहा था। बाकी वाइंडिंग जो हम चेक करते थे तो वाइंडिंग पूरा सही बताता था। इसीलिए दोस्तों क्योंकि इसकी जो ये लीडें हैं, देखिए इसके अंदर करंट आ रहा है पूरा है, मोटर की जो वाइंडिंग है वो सही है, ठीक है। तो ऐसा भी होता है कि ये लीड ख़राब हो जाती है, जिसकी वजह से ऐसी दिक्कत हमारे मोटर के अंदर आती है। तो दोस्तों अब इसको ठीक करने के लिए हमें इसकी वाइंडिंग नहीं बल्कि इसकी जो है दोस्तों हमें ये लीड चेंज करनी पड़ेगी और ये लीड चेंज करते ही यह ठीक हो जाएगा। अब इसको कैसे चेंज किया जाएगा, कैसे ठीक किया जाएगा, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये सिलिकॉन लगा करके इसको पैक किया जाता है ताकि ये लीकेज ना करे, ठीक है। तो दोस्तों अगर ये ऊपर से भी मान लीजिए पता चल जाता, वैसे तो पता ही नहीं चलता क्योंकि आपकी मोटर के अंदर अगर इस प्रकार से अगर दिक्कत आ रही है तो मोटर की वाइंडिंग में ही शक होता है कि वाइंडिंग ख़राब हो गई होगी जब ही ऐसे करंट आ रहा है इसके अंदर। लेकिन दोस्तों अगर ऊपर से भी पता चल जाता है कि यहीं से प्रॉब्लम है तो भी आपको मोटर तो खोलना ही पड़ता है। दोस्तों मोटर खोलने के बाद आपको दोबारा से अगर इसकी वाइंडिंग अगर जली हुई आपको नज़र नहीं आती तो आपको दोबारा से उसको चेक कर लेना चाहिए ताकि आपको पता चल जाए कि इसकी वाइंडिंग सही है या नहीं। बाकी दोस्तों इसकी जो ये लीड है ये ख़राब है, इसको हम चेंज करेंगे और चेंज करने के लिए हमें इसको निकालना पड़ेगा सबसे पहले, और यहाँ से निकलेगा। इसके दोनों नटों को हम पहले खोल लेंगे। ये वार्सल ऊपर से लगा हुआ दोस्तों, इसको हम निकाल लेंगे बाहर। निकालने के बाद में दोस्तों हमारा ये जो वायर है ये इस तरह से निकल के बाहर आ जाता है। इसके ऊपर जो सिलिकॉन लगा हुआ है उसे हमें साफ़ करना होगा।
इस तरह से दोस्तों ये निकल के बाहर आ जाता है। दोस्तों यहाँ पे ये लीड अंदर में शॉर्ट हो रही है, ठीक है, यहाँ पे ये पटाखा बोल गई है अंदर में, इसलिए ऐसी दिक्कत इसमें आ रही थी और धुआं भी इसके अंदर से इसीलिए निकल रहा है। दोस्तों इस तरह से हमें ये पता चला कि सबमर्सिबल की मोटर की जो वाइंडिंग है वो तो ठीक है पूरी तरह से, लेकिन इसकी जो लीड है दोस्तों यहीं से शॉर्ट सर्किट हो रहा था, जिसकी वजह से वाइंडिंग सही बता रहा था हमारा मीटर, हमारा सीरीज लैम्प, लेकिन लीड की वजह से इसके अंदर करंट आ रहा था और इसकी स्पीड भी नहीं बन रही थी। दोस्तों इस तरह से हमें लीड का पता चला है कि लीड ख़राब है।
अब इस लीड को हम बदल देंगे और बदलने के बाद में हमारी ये जो मोटर दोस्तों वो ठीक हो जाएगी।
वापस से इसी ऑयल के अंदर दूसरा ऑयल लगा देंगे, क्योंकि इसकी वाइंडिंग के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है, पानी नहीं गया है इसके अंदर, ठीक है। तो अगर इसके अंदर थोड़ा बहुत दिक्कत हो भी जाए, पानी चला भी जाए, तो इससे कोई परेशानी नहीं होती। अब दोस्तों अगर ये मोटर फूकी हुई होती तो इसको मैं वाइंडिंग जरूर करता, लेकिन माफ़ी चाहता हूँ मैं अभी वाइंडिंग इसकी नहीं कर सकता क्योंकि किसी का नुकसान हो जाएगा ना ऐसे करने से। दोस्तों चलिए इसकी लीड बदल देते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरह से अगर इस तरह से लीड खराब हो जाए तो उसको कैसे आपको बदलना चाहिए, कैसे चेंज करना चाहिए, कैसे फिट करना चाहिए, किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए, ये सब आपको बताएंगे हम अगले पार्ट के अंदर, अभी नहीं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम।